इस बार के विधान सबाद चुनाव में कॉंग्रेस लेटर नहीं बलकि डिस्टिंक्शन के साथ पास होगी। प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष रिपुन बोरा के स्टिपणी के बाद प्रतिक्रियाई शुरू हो चुकी है। नेडा संयोजक हिमंत विश्व शर्मा अब रिपुन बोरा पर चुटकी लेने का एक भी मौका। छोड़ते नजर नहीं आरे। एक रिपोर्ट। निधान सबा चुनाव नजर्दीकाने के साथ-साथ नेताओं के बीच ब्यानबाजी भी तेज हो चली है। खासकर कॉंग्रेस अध्यक्ष्रिपुन बोरा और भाजपा के कदावन नेता तथन नेडा संयोजक हिमंत विश्व शर्मा के बीच वाक युद्ध चरम पर है। कॉंग्रेस के अध्यक्ष्रिपुन बोरा ने भाजपा के मिशन हंड़ेट प्लस का मजाग उडाते हुए इस बार डिस्टिंक्शन के साथ कॉंग्रेस की जीत का दावा किया है। प्लस के अध्यक्राइट प्लस का मजाग उडाते हुए इस बार डिस्टिंक्शन के दावा पर भाजपा के पुर्वत्तर के चानक के कहे जाने वाले नेडा संयोजक ड़क्टर हिमंत विश्व शर्मा ने चुटकिए उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस को डिस्टिंक्शन सेबा बोर्ट से नहीं बलकि बांगलादेश के बोर्ट से मिलने वाली है। उन्होंने कहा कि बोरा जो सपना देख रहे हैं वह सम्में नहीं बलकि बांगला देश में ही पूरा हो सकता है मौके पर उन्होंने AIUDF सुप्रीमो मौलाना बद्रुदिन अजमल पर भी जम कर हमला बोला उन्होंने कहा कि 2021 का चुनाव सभ्यता और संस्कृती की लड़ाई है अजमल की नेत्रितो वाली AIUDF आसम की सभ्यता और संस्कृती के लिए सबसे बड़ा खत्रा है आसम जैसे सम्वेदन शिल राज्य के लोगों को AIUDF के खिलाफ सभ्यता और संस्कृती की रक्षा की लड़ाई लड़नी चाहिए आजमल थो खड़ाय फेक्टर कान आजमल ए आमार खोईब्भता ख içer हंचकी भणाष के लिए लागी उठी से आजमल जैत데Westly कॉंग्रेस्वेद आसमेल ये भाट़भा़वहत्तित अखेल का इले वही उन्होंने दावा किया कि भाचपा इस बार कॉंग्रेस के कबजे वाले सीटों पर भी जीत दर्च करेगी नुस्टेक्स रिपोर्ट नॉटिस्ट लाइव झाल झाल झाल